तिरे में बार्ट, चक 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 बार्ट, चक चक बार्ट कैसे होते हैं? क्या आपने कभी इतना मोटा ताजा, चर्विदार और प्लमपर चिकन खाया है, जितना की एक advertisement में दिखाया जाता है? क्या आपकी pastries की layers उतनी ही uniform होती हैं, जितनी की advertisers उन्हें दिखाते हैं? अगर हम किसी भी खाने की चीज़ को देखें, तो वो जितनी अच् हर product को आकर शक बनाने के लिए बहुत सी dirty तथा intelligent tricks का इस्तिमाल करते हैं, तो आईए जानते हैं कुछ ऐसी ही tricks के बारे में, जिनका उप्योग करके photographers हम लोगों की आखों को बड़ी आसानी से धोका देते हैं, और खाने की चीज़ों को दिखने में कई गुना जादा अधिश्ट बना देते हैं, जिससे उनकी बिकरी अच्छी हो सके. तो फिर इतने steamy shots के पीछे का क्या secret है? Cotton balls में पानी को होड करने की एक अचिक शमता होती है, जिससे ये average से जादा समय तक steam उत्पन कर सकती हैं. इस चीज़ का फाइदा उठाते हुए, photographers बहुत ही शातिर तरीके से इन cotton balls को अपने products के आज़ पास छिपा देते हैं, जिससे काफी समय बाद भी वो हर food product को just cooked appearance दे सकें और एक perfect shot ले सकें. यहाँ भी photographers, steamers की मदद से हर तरह के गरम परोसी जाने वाले food product के आज़ पास smoke generate करते हैं, जिससे की वो freshly cooked दिखाए दे सकें. cotton balls की तरह ही ये trick भी काफी असरदार होती है. styrofoam क्या आपने कभी ये notice किया है कि जब भी हम कहीं pasta order करते हैं, तो वो advertisement में दिखाए गए pasta के जैसा heaping बिलकुल नहीं होता. जब भी हम pasta किसी bowl में रखते हैं, तो वो नीचे sink होकर flat याने की चप्ता हो जाता है. photography के समय इस चीज को prevent करने के लिए और अपने pasta को heaping बनाने के लिए advertisers पहले bowl में नीचे styrofoam का dome बना देते हैं और फिर उसी dome के उपर pasta रखते हैं. इससे न तो pasta slip होता है और ना ही वो नीचे sink होता है, पर ये technique real life में भूल कर भी इस्तमाल नहीं करना चाहिए. क्योंकि styrofoam में styrene जैसा harmful chemical होता है, जिसे की cancer, vision and hearing loss और साथ ही nervous system breakdown होने का भी खत्रा रहता है. Pizza trick Pizza जितना cheesy एक advertisement में दिखाई देता है, उतना कभी real life में नहीं होता. आखिर ऐसा क्या है जो pizza को ad में इतना cheesy बना देता है? दरसल pizza के cheesy pull shot के लिए भी एक बेहट शातिर trick का इस्तिमाल किया जाता है, जिसमें pizza को बनाने से पहले उसके base की एक slice काट कर, उस slice के कटे हुए हिससे में cheese के तुकडे या cheese strips को perpendicularly रखा जाता है, जिससे pizza के तयार होने के बाद उस हिससे को pull करने में cheese की थिक waterfall layer आ सके. साथ ही photographers एक perfect pull shot के लिए pizza को थोड़ा ठंडा होने देते हैं, क्योंकि गरम cheese थिन होने के साथ साथ जल्द ही अलग भी हो जाता है. इस trick को real life में use करने में काफी समय और पैसा बरबाद हो सकता है. समय की पाबंदी और अधिक भीड होने के कारण, hotels, restaurants और cafes जैसी जगाओं पर इस trick का इस्तिमाल करना मुश्किल ही नहीं, नामुम्किन हो जाता है. Cakes and Pastries Trick जब भी हम icing वाला cake या pastry खरीते हैं, तो उनकी layers उतनी uniform नहीं होती, जितना उन्हें एक advertisement में दिखाया जाता है. ऐसा इसलिए, क्योंकि advertisement के समय pastry तथा cake की हर layer को uniform बनाने के लिए cardboard का इस्तिमाल किया जाता है, और इसे छिपाने के लिए cardboard की layer को pastry तथा cake के कलर में रंग दिया जाता है, और इतना ही नहीं, इन पर इस्तिमाल होने वाली whipped cream एक ऐसा पदार्थ है, जो की बहुत जल्दी होती है, और इसमें chemicals होने की वज़ा से वो पिगलती भी नहीं, shaving foam को सिर्फ cakes या pastries के ads के लिए ही नहीं, बल्कि हर वो food product जिसमें whipped cream डलती है, उन सभी के ads में इसका इस्तिमाल किया जाता है, Advertisement में दिखाया जाने वाला fluffy, juicy और golden brown chicken असल में कभी grilled होता ही नहीं है, यहाँ तक कि इतना tasty दिखने वाला chicken असलियत में खाने लायक बिल्कुल नहीं होता, Advertisers बड़ी ही intelligent trick का इस्तिमाल करके, ad में दिखाया गए chicken को कुछ इस तरह enticing बना देते हैं, जिससे लोग अपने आपको उसे खाने से रोग नहीं पाते, Advertisement में दिखाया गए chicken को fluffy और plumper दिखाने के लिए उसके अंदर mashed potatoes या paper towels घुसाए जाते हैं, साथ ही इन्हें juicy और golden brown दिखाने के लिए पकाने के बजाए इस पर paint कर दिया जाता है, फोटाग्रफर्स को अगर किसी खाने की चीज की फोटाग्रफी करने में सबसे ज़ादा परिशानी होती है, तो वो है ice creams, खास कर इसलिए क्योंकि ice creams के photo shoot के दौरान उन्हें एक ice cold shot लेना पड़ता है, और studio lights के बेहत गरम होने की वज़ा से ice cream इन lights के संपर्क में आते ही पिघलना शुरू हो जाती है, ऐसे में इतने कम समय में एक icy cold shot पाना photographers के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है, इस चीज को prevent करने के लिए photographers ice creams की जगा mashed potatoes का इस्तिमाल करते हैं, और इस illusion को पहचानना लगभग असंभव हो जाता है जब इसमें coloration के साथ साथ mixing भी कर दी जाती है, इसका मतलब advertisement में जो frosty cold ice cream देखकर आपके मुँँ में पानी आता है, वो कुछ और नहीं, बलकि mashed potatoes होते हैं, अपनी long lasting durability और hot lights में भी melt ना होने की वज़ा से, mashed potatoes को food advertising industry का अंसंग hero माना जाता है, पिछले कुछ वर्षों में advertisers ने mashed potatoes की मदद से ऐसे बहुत से तरीके निकाले हैं, जिससे वो food को on camera काफी बहतर दिखा सकें, mashed potatoes को chicken की volume बढ़ाने के साथ साथ pies में मिला कर bake भी किया जाता है, जिससे pie की steady consistency उसको काटने के बाद भी maintain की जा सके, अब आपके लिए कुछ ऐसी जानकारी जिससे सुनकर आपके दिमाग की बढ़ा जाएगी, फिजी soft drinks के ads में उन्हें जरूरत से ज़ादा fizzy दिखाया जाता है, और ये achieve किया जाता है antacid tablets से, इस चीज की shoot के दौरान soft drinks की bottle में एक tablet antacid की डाल दी जाती है, जिससे वो tablet sink हो जाती है और बहुत सारा fist produce करती है, जो कि photographers को एक perfect shot लेने में बहुत मदद देता है, इसके साथ ही perfect grill marks के लिए buns और burger patty पर shoe polish का इस्तिमाल किया जाता है, ताकि photo में ये सब ही बेहत मोहक लगें और खरीदने वाले इन चीजों को जादा से जादा खाएं। इसी तरह के और वीडियो के लिए आज ही जन्नाट facts को subscribe करके बेल आइकन को दबाना बिलकुल ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें। गुडबाई।